वेलकम बेग दिस इस दीपक ध्यानी लास्ट रेक्षर में बात की थी टपल के बारे में देखा था टपल क्या है कैसे एक्सेस कर सकते हैं यह सारी चीज़े देखी थी तो इस वीडियो हम डिसकस करने वाले हैं टपल के फंशन्स के बारे तो टपल का पहला जो फंशन है वह है ठीक है फंशन्स एक ही बात है लेन मतलब इसकी लेंद को हम कैल्कुलेट कर सकते हैं सब्सक्र जैसे कि आपकी टपल है 1589 6.5 और 8 तो इसमें मैं चाहता हूं कितने एलिमेंट हैं इसमें एक दो तीन चाहर पांच छे तो आपने टेक्निकली प्रोग्राम से यह आपने प्रूब करना है कि आपने लेंद केल्कुलेट करने हैं ध्यान लखना है जब भी लेंद केल्कुलेट होती है यह 123 की फॉर्म में काउंट करता है ठीक है तो कैसे इस फं करना चाहता हूं तो मैं लिखूंगा लेंद जब भी फंचन यूज करते हैं तो इसको अंदर है और मुझे लेंद किसकी कल्यकुलेट करने है कैपिटल टी क्योंकि पूरी की टपल किसके पास है कैपिटल टी के पास है कंट्रोर एस देन एपपाइब यह कह रहा एट बिल् पन लेंद यही होती है जो भी आपकी जितने इंकर पिन यहां बता देगा वही इसकी लेंद या लेंद कहलाती है जो कीवर्ड यूज होगा संटकस होगा एसे होगा ओकैशा अगरे जो हमारा मैफड़ है वह है मैक्स दिक्ष मैथाड रेटार्वर टपल मैक्सिमम वेल्य को तो I have a tuple 1 2 3 4 5 5 21 5 अब मुझे आपर बताना है कि maximum tuple कौन सी है ठीक है तो मैं यूज करूँगा M A X function का और किसके अंदर tuple T में तो ctrl S then F5 you can see 21 is the maximum value and then T double T के अंदर 21 सबसे बड़ा है बिल्कुल सही है ओके एक अगला function होता है min function यह भी आपको minimum value find करके दिखाता है ctrl S then F5 तो अक्समा 1 minimum है answer is बिल्कुल सही आपका answer ओके आगे बढ़ते हैं अब अगला हम अपना function देखते हैं max भी होगा mean भी होगा अब आता है index it returns the index of an existing element of a tuple ठीक है इसका example है tuple of index element आपको हिंदी में समझा दो बिल्कुल अपनी देशी बाचना ठीक है आप नहीं 8 element आप देख पा रहे हैं आप चाहते हैं कि 21 कौन से इंडेक्स में मैं जानना चाहता हूं जानना चाहता हूं या चाहती हूं तो आप इसके लिए क्या कीजिए एम इकुल टू तपल आपका ठीक है डॉट इंडेक्स ठीक है और आप किसका इंडेक्स जानना चाहते हैं 21 का उस element को यह लिख दीजिए और मैं प्रिंट कर दूँगा एम ठीक है क्योंकि यह जो भी रिजल्ट जा रहा है वह हम के पार जा रहा है तो यह कह रहा है शेक्स पोजिशन पर आपका 21 है तो देख लेते हैं 1 है 0 पर 2 है 1 पर 3 है 2 पर 4 है 3 पर 5 है इस पर और यह 5 यह 6 पर ही है बिल्कुल सही है 0 1 2 3 4 5 और 6 बिल्कुल 21 आपका जो है 6 पर ही आ रहा है तो आप ऐसे अपने कोई भी element का इंडेक्स पता कर सकते हैं suppose मुझे 1 का इंडेक्स पता करना है जो element 1 है इसका इंडेक्स पता करना है तो यह है आपका 0 पर पिल्कुल सही आ रहा है तो आपने चेक भी करते रहने से क्या रहता है कि हमें चीजे पूरी समझ में आ जाते हैं अभी मैं बता दे रहा हूं तो आपको लग आपने बिल्कुल ट्राइ करना है जब तक आप ट्राइ नहीं करेंगे तो आप नहीं सीख सकते हैं अगला है काउंट रेटर्स दे नंबर आप आइटम्स एस स्पेसिफाइड वैल्यू अकर्स एने टपल एक्जामपल टपल डॉट काउंट एलिमेंट मैं बता देता हूं यह कैसे ही दो कउंट पंशन जो होता है आपके जो भी टपल में है एलिमेंट इनको काउंट करने का काम करता है सब्सक्राइब आप चाहता है कि सर हमें पता करना है यह जो 5 ऐलिमेंट है इसमें कितने टाइम है तो मैंने लिखा वह एलिमेंट 5 को कॉइंट करना है अगर मैं हमें अगर मैं एलिमेंट करता हूं 5 1 5 2 5 3 5 3 तो तो कंट्रोल एस और यह देखिए बिल्कुल सयान चला रहा है तो यह जितने भी टाइम आपका हमारे पास पंचन या मैथड नहीं है क्योंकि लिस्ट के कम पैरिजन में अपल के पास कम मैथड या पंचन होते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए या नेक्स वीडियो ठेंकि